भाई नमस्कार है दोस्तों, भाइयों बहनों एवं प्रिय सभी लोगों का स्वागत करता हूं मैं इस वीडियो में। पूरे विश्व भर से, पूरे ब्रह्मांड में, पूरे दुनिया में किसी भी जगह से देख पा रहे और सुन पा रहे सभी लोग जो इस वीडियो में आए हैं, सबसे पहले आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। आप सभी को बता दूं दोस्तों, जो india देश में हर साल होता है C U E T P G, basically central common university entrance exam, जो कि दोस्तों एक बड़ा एग्ज़ाम माना जाता है एडमिशन्स के लिए। आप लोग जानते हो india देश में अगर आप लोग बैचलर डिग्री पास आउट करते हो किसी भी college से पूरे india देश में, और उसके बाद आप लोगों को अगर मास्टर डिग्रीज के लिए एडमिशन लेना होता है किसी भी college में जो भी सी यू ई टी में आते हैं, उसके लिए most of the central governments, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती है, बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ india की यूनिवर्सिटीज़ हो गई, स्टेट university हो गई, या फिर कुछ private university जो लोग अपना पहले से ही बताते हैं कि हम लोग इस बार ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में आपके ऑल india के लोगों को एडमिशन देने के लिए हम आपके सी यू ई टी से लेंगे या खुद के से लेंगे। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, इस बार जो C U E T P G twenty twenty four होगा उसका फॉर्म क्लोज हो चुका है, आप लोगों को पता होना चाहिए। आप लोगों का किस दिन कौन सा एग्ज़ाम है उसका स्केड्यूल आ गया है भाई, जो कि C U E T P G के वेबसाइट पर आया। दूसरा जो इसमें जो एग्ज़ाम कंडक्टिंग बॉडी रहेगा N T A, national testing agency, उनके द्वारा भी इस एग्ज़ाम स्केड्यूल को दे दिया गया है। तो मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ सारा कुछ सारा कुछ बेसिकली ये कि किस दिन कौन सा एग्ज़ाम है। सिलेबस के लिए दोस्तों simple C U E T P G के वेबसाइट पर आए, सिलेबस ऑप्शन में जाके अपना सिलेबस देख ले और प्रिपेयर कर ले। आपके पास समय काफ़ी कम है, मार्च में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। इस वीडियो में मैं लाया हूँ आपके लिए एग्ज़ाम स्केड्यूल। कोई मुझे कमेंट में बता ही नहीं रहा उसको प्रिपरेशन कौन सी चाहिए, किस चीज़ की चाहिए, इसी वजह से प्रिपरेशन अभी तक किसी चीज़ की दी नहीं गई है। काफ़ी लोग ऐसा कह सकते हैं कि भाई आप लोग कह रहे हो कि प्रिपरेशन की बात कर रहे हो, लेकिन आपने अभी तक कोई प्रिपरेशन बताई नहीं या दी नहीं। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, मैंने आपको जैसा बताया भी है कि भाई कोई मेरे को बता ही नहीं रहा, किसी को प्रिपरेशन चाहिए ही नहीं, तो फिर हम बेवजह प्रिपरेशन कैसे दे दें, ठीक है। अगर आप कहोगे तो यूट्यूब पे एक बार में सारा प्रिपरेशन दे दिया जाएगा, जो भी एग्ज़ाम होगा उसका प्रिपरेशन मिल जाएगा। साफ सी बात आप ये समझिए, C U E T P G twenty twenty four का फॉर्म जो क्लोज़ हुआ था वो दस फरवरी को क्लोज़ हुआ था, लास्ट टाइम लास्ट टाइम में, ठीक है। और दस फरवरी के साथ ही आप लोगों का करेक्शन चालू हो गया था, मतलब फॉर्म में किसी कैंडिडेट ने अपने नाम में, फादर नेम में या कुछ चीज़ों में डिटेल्स में गलतियां करी हैं तो वो उसको चेंज कर सकता था, वो उसको बदल सकता था, जिसके लिए आपका जो है गवर्नमेंट ऑफ india ने, स्पेशली you जी सी ने और एन टी ए ने और जो C U E T P G का जो recruitment बॉडी है उन्होंने आपको टाइम दिया, आपको कहा कि आप लोग करेक्शन कर लो। उसके लिए उन्होंने दस फरवरी को एक नोटिस निकाल के बोल दिया था, ठीक है। तो वो मैं इसके लिए डिस्कस नहीं कर पाया क्योंकि आपको मैंने फॉर्म भरने का प्रोसेस ही नहीं बताया था, तो करेक्शन कैसे दे सकता था मैं, इस वजह से मैंने वो नहीं बताया। एग्जाम स्केड्यूल आपको बता रहा हूँ कि किस दिन कौन सा एग्जाम होने वाला है। C U E T P G twenty twenty four all India base में मास्टर्स कोर्स के लिए एडमिशन होना शुरू हो गया है, ठीक है। आप लोगों को मार्च में एग्जाम निकालना है, अप्रैल तक रिजल्ट, और मई के मई जून के अंदर आप लोगों का एडमिशन हो जाएगा कॉलेजेस में, और आपका एक मास्टर मास्टर डिग्रीज की एक नई जो है आपकी पढ़ाई चालू हो जाएगी। अलग अलग स्कूल्स, अलग अलग बेसिकली इंस्टीट्यूट में, कॉलेजेस में, पूरे india देश में ये चीज़ होने वाली है। ठीक है, तो मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगा कि किस दिन कौन सा एग्जाम होगा, इस बार C U E T P G में कौन कौन से कोर्सेज हैं वो डिस्कस करूंगा। ये भी डिस्कस करूंगा कि भाई सिलेबस कैसे चेक करोगे। इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आपके साथ डिस्कस नहीं हो पाया, लेकिन इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में आप लोग सिलेबस भी देख सकते हो और एग्ज़ाम पैटर्न देख सकते हो, फॉर्म की फ़ीस और ये सब देख सकते हो। वो लोग जो नए हैं दोस्तों, मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग india देश में किसी भी जगह से हो, हरियाणा से हो, असम से हो, केरला, कर्नाटका से हो, वेस्ट बंगाल से हो, त्रिपुरा से हो, तेलंगाना से हो, या फिर पूरे india में किसी भी जगह से हो, और आप अगर india के सिटीज़न हो, प्लस आप लोग बैचलर डिग्री पास आउट करने वाले हो इस साल, या फिर आप लोग अपने फाइनल ईयर में बैचलर में हो, या फिर किसी भी बैचलर के पहले, दूसरे या तीसरे साल में हो, तो आप लोगों को मास्टर्स के लिए CUET से एक बढ़िया ऑप्शन मिल जाता है। C U E T P G एक ऐसा ऑप्शन होता है जो कि एक वन वे डायरेक्टेड एग्जाम हो जाता है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट्स के जो स्कूल बेसिकली इंस्टीट्यूट हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट्स के जो कॉलेजेस हैं जो मास्टर डिग्री कराते हैं, उनमें एडमिशन डायरेक्ट लोग ले सकते हैं। इसके अलावा लोग स्टेट गवर्नमेंट और private यूनिवर्सिटीज़ में भी इस एग्जाम के थ्रू जा सकते हैं। देखिए दोस्तों, दुनिया भर में काफ़ी university चल रही है, अपने अपने university, कुछ private है, कुछ स्टेट गवर्नमेंट है, कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट है, अपने अपने कोर्सेज वो लोग करा रहे हैं लोगों को, दो साल तीन साल जो भी उनका इस सिलेबस चलता है। ठीक है, तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ दोस्तों, ऐसा नहीं होता कि आप india की हर university में C U E T P G लगा सकते हो। इसमें क्या होता है दोस्तों, C U E T P G के लिए हर साल यूनिवर्सिटीज़ अपने आप को बताती हैं कि हम इस बार कौन सी कौन सी आ, मतलब कोर्सेज का एडमिशन लेंगे आपके एग्जाम के थ्रू। क्योंकि आपको पता है दोस्तों, india देश में काफ़ी university है। अब ये काफ़ी लोग ऐसे भी होंगे जो नहीं जान रहे होंगे इस बात को, नई बात को जान रहे होंगे। देखिए मैं आपको बताता हूँ, india देश में आप लोग हो, आपने बैचलर डिग्री कर रहे हो या लास्ट साल में हो, लेकिन अब आप लोग मास्टर डिग्री करोगे, ठीक है, तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है C U E T P G दो। आप किसी भी university university में एडमिशन लेने के लिए उनका खुद का private एंट्रेंस भी दे सकते हो या डायरेक्ट recruitment भी करवाती हैं काफ़ी university. लेकिन लोगों का मानना यह है कि हमें अगर अच्छी university में जाना है, कम फीस के साथ जाना है और हमारी पढ़ाई लिखाई काफ़ी अच्छी है, हम क्वालिफिकेशन काफ़ी अच्छी रखते हैं, तो वो direct C U E T P G को प्रेफर करते हैं। ठीक है, तो ये कंडीशन है, ये गवर्नमेंट एग्ज़ाम होता है दोस्तों, ये बेसिकली गवर्नमेंट के द्वारा इस एग्ज़ाम को करा दिया जाता है। वन वे डायरेक्टेड है कि एक वन वे लोगों का हो गया और उसके बाद लोग एग्ज़ाम निकाल कर डायरेक्ट एडमिशन ले लेते हैं। लेकिन एग्ज़ाम इतना इतना आसान भी नहीं होता, इसमें कट ऑफ आती है। एग्ज़ाम के बाद हर एक सब्जेक्ट की, हर एक कोर्स की कट ऑफ आती है कि भाई कितने कट ऑफ पे जो है वो पास कर पाया। अब क्या है ना दोस्तों, ये cut off C U E T P G की वेबसाइट पर नहीं मिलता, ये कट ऑफ university अपने अपने निकालते हैं। मान के चलिए किसी जामिया जे एम आई हो गया, जामिया मिलिया इस्लामिया हो गया, ठीक है, या फिर मान लो इलाहाबाद university हो गया, बी एच यू हो गया, इन सबको क्या करना है ना, अपने अपने पास जो अपने अपने यूनिवर्सिटीज़ में, जो college में, आपके college में या यूनिवर्सिटीज़ में जो भी college जो भी कोर्स ये लोग कराएंगे, इनको क्या है ना कि अपने हिसाब से एक कट ऑफ निकालना है कि किस कैटेगरी के किस किस वर्ग के लोगों को कितने कितने मार्क्स में हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे और अपने वहाँ एडमिशन देके पढ़ाने लग जाएंगे। उसके लिए इन लोगों को अलग अलग अपनी अपनी कट ऑफ निकालनी पड़ती है। ये हर साल ऐसा होता है, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कुछ नया नहीं हो रहा है, लेकिन काफ़ी लोग नए होंगे इस वीडियो में, तो उनके लिए वीडियो काफ़ी खास रहेगा। तो अब ऐसा नहीं है कि पूरे india की सारी university इस, इस एग्जाम में आ रही है। मोस्ट ऑफ the universities ऐसी होती है जो इसमें आती है। अब एक एक university के कम से कम तीस, चालीस, पचास, सौ, डेढ़ सौ, एक सौ पचास, एक सौ तीस college चल रहे होते हैं पूरे india देश में। है होती है भाई बड़ी बड़ी university, आपको पता है। जैसे C U E T P G में मान के चलो डी यू, अगर डी you take part करेगा तो डी यू के आप लोग जानते हो दिल्ली में काफ़ी सारे उसके कॉलेजेस हैं, कम से कम नाइन्टी या हंड्रेड के करीबन उसके college हैं डी यू के। तो इस हिसाब से आप लोग समझ सकते हो कि भाई कितनी university जो india देश में है जो C U E T P G करा रही है, जितनी यूनिवर्सिटीज़ होती है ना, हर एक university के पास कम से कम पचास, सौ, नाइन्टी, किसी के पास दस college ही हैं, किसी के पास बारह है, किसी के पास सत्रह college है, इस तरीके से college होते हैं। और ये university वाले खुद ही रजिस्ट्रेशन करते हैं C U E T P G के साथ, बेसिकली गवर्नमेंट के साथ कहते हैं कि हम आपके एग्जाम से इस बार बच्चों को लेंगे, कैंडिडेट्स को लेंगे, अपने बच्चे कह लीजिए या कैंडिडेट कह लीजिए, बेसिकली आप लोग कैंडिडेट हो, आप एक मास्टर्स के लिए जा रहे हो, तो वो कैंडिडेट्स जिनको एडमिशन देना है C U E T P G से, उसके लिए university खुद अपने आप से निर्णय लेती है। उसके बाद उसको फिर उसके बाद एक लिस्ट निकालता है C U E T P G, और फिर सारे लोग फॉर्म भरते हैं कि इस बार ये ये university है और हमें इसमें एडमिशन लेना है, तो हम इस बार के लिए इस फॉर्म को भरेंगे। अब ज़रूरी नहीं है सी यू ई टी दो, आप लोग अपने पर्सनल university का भी एंट्रेंस दे सकते हो। कुछ university तो ऐसी भी हैं जो अपना खुद का भी करवा रही हैं और C U E T P G से भी ले रही हैं, लेकिन वो अगर खुद का कराएंगी तो पहले खुद के से लेंगी फिर पीजी वालों से लेंगी, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है। और ऐसा ये नहीं है कि ये सिर्फ मास्टर्स वालों के लिए होता है, बैचलर वालों के लिए भी यही चीज़ india देश में सिनेरियो देखा गया है। तो ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, आप लोग लाइफ में आगे जैसे मान के चलो आप अभी स्कूल ही टाइम में हो, स्कूल स्कूल शिक्षा ले रहे हो, आप अगर मास्टर्स के लिए जाओगे तो आप भी इस तरीके का प्रोसेस यूज़ करोगे india देश में, ठीक है। तो इसलिए ये चीज़ें आप लोगों को बताई जा रही हैं। अब देखिए C U E T P G के वेबसाइट पर आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड कर सकते हो, ये काफ़ी पहले आ गया था। ये देखिए ये पूरा है, ये पूरा नोटिस है कि कौन कौन से इस बार कितने कोर्स में इस बार एग्जाम होगा, कौन कौन सी university इस बार एडमिशन लेंगी, ये सारे एग्जाम कंप्यूटर पर हो जाते हैं, तो आप यहाँ से समझ सकते हो। ये एम सी क्यू में एग्जाम होता है, एन टी ए इसमें एग्जाम करवाता है। ये फॉर्म की फ़ीस है। देखो आप लोगों को बता दूँ, इसमें जो है फॉर्म जो भरा गया था वो आप लोगों का कब तक भरा गया था आप देख सकते हो। ये आप देख लो, फॉर्म की करेक्शन हो रही थी जनवरी में, ठीक है। ये तो नोटिफिकेशन के समय था, फॉर्म एक्सटेंड हुआ था, इसके अंदर फॉर्म आप लोगों का आगे बढ़ा था, आप लोगों को पता हो, ठीक है। ये एग्जाम आप लोगों का जो शुरू होना है वो ग्यारह मार्च, इलेवेंथ ऑफ मार्च से शुरू होगा नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग। मैं इसको हटा देता हूँ, ये लोगों ने देख लिया होगा काफ़ी। अगर वो लोग जो हैं जो हैं जो पच्चीस में ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में जाएंगे इस एग्जाम के लिए, वो यहाँ से देख सकते हैं कि भाई इस तरीके का हमारा इसमें जो है सिलेबस आता है, ठीक है। सिलेबस जो है पूरा जो एग्जाम पैटर्न है वो इस तरीके से होता है। मैं सिलेबस दिखाना चाहता हूँ, सिलेबस आप लोग देख लो। देखिए काफ़ी सारे कोर्स, देखिए ये पूरी लिस्ट है, काफ़ी लंबी लिस्ट है दोस्तों, इतने सारे कोर्स, क्योंकि काफ़ी university है ना india देश में। अब जितने लोग भी C U E T P G करा रहे होंगे, cuet मतलब cuet exam करवा के वो आप लोगों का पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स कराएंगे, जैसे कि yoga, zoology, water engineering, management और ये सब। तो इनका आप लोग यहाँ पे पूरा सिलेबस देख सकते हो। ये सारे मास्टर्स कोर्स के लिए सारे एडमिशन्स जितने भी होने हैं उसका सिलेबस यहाँ से आपको मिल जाएगा। मैं सपोज एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको किसी भी एक कोर्स का सिलेबस यहाँ पर दिखा देता हूँ एक एग्जाम्पल के लिए। तो सपोज आप मान के चलो बी एड कोर्स में जाते हो एडमिशन लेने, ठीक है। बी एड हम ले लेते हैं, बेसिकली बी एड उनके लिए होता है जो लोग ग्रेजुएशन करने के बाद उसके बाद वो लोग मास्टर्स के समय पे बी एड करते हैं, ये सोच के कि हम लोग इसके बाद टीचिंग फील्ड के लिए हम जो है डायरेक्ट vacancy के लिए सी टेट और एस टेट और इसके अलावा टेट, बी टेट और ए पी टेट या स्टेट टेट या फिर allindia टेट देकर हम फिर टीचर बन जाएंगे स्कूल्स के अंदर जाके। तो उसके लिए लोग बी एड देते हैं। वैसे काफ़ी सारे इसमें यूज़ होते हैं बी एड के, तो आप इसमें व्यू करोगे तो आपको दिख जाएगा कि बी एड वालों का ये सिलेबस आपके एग्जाम में आएगा। देखिए यही सिलेबस है, बस इतना ही सिलेबस है, ये रहा टीचिंग एप्टीट्यूड, उसके अलावा जी के related to English education, book, films और इंस्टीट्यूट और अवार्ड, किस किस को कितने कितने अवार्ड मिले india देश में, किस किस ने बड़े बड़े अवार्ड लिए, वो सब चीज़ें, mathematics, science, environment, social science और ये सारी चीज़ें आपसे पूछ ली जाती है, ठीक है। तो ये आपका बी एड वालों का सिलेबस है। इस तरीके से सारे लोग अपना अपना सिलेबस देख लेना, इसको प्रिपेयर कर लेना, यही आपके एग्जाम में आएगा। तो मैंने सिलेबस डिस्कस कर दिया, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन कवर कर दिया है, university. अब मैं आपको दिखाता हूँ university. इस बार जो ट्वेंटी देखिए पार्टिसिपेटिंग university, ठीक है, ये लोग हिस्सा लेते हैं दोस्तों, मतलब हिस्सा मतलब कि ये लोग खुद university वाले अपने आप को कहते हैं कि हम इस बार अपनी university में एडमिशन कराने के लिए आपके एग्जाम को प्रेफर कर रहे हैं, ठीक है। अभी क्या है ना, ये ज़रूरी नहीं है, हर साल इनसे पूछा जाता है, हर साल ये लोग बताते हैं। कोई कई बार तो ये लोग कह देते हैं कि हम इस बार हमारी university आपके इससे एग्जाम से नहीं कराएगी, हमारी university खुद का एग्जाम करवा के ही लोगों को एडमिशन देगी। इस बार क्या है ना दोस्तों, इनका नंबर बढ़ता जा रहा है। आप देखोगे पार्टिसिपेटिंग university जो cuet pg में आ गया है, उसके लिए आप देखोगे अमृतसर जो है ग्रुप ऑफ college, ये ये लोग इस इस बार इस अपने जो college में एडमिशन कराएंगे वो डायरेक्ट cuet pg से कराएंगे मास्टर कोर्स के लिए, ठीक है। अब ऐसी university भी होती है जो पोस्ट ग्रेजुएट के लिए रजिस्ट्रेशन करा रही है cuet से, लेकिन you UG course के लिए नहीं करा रही हैं। ऐसी यूनिवर्सिटियाँ भी हैं, वो कहती हैं कि हमारा यूजी कोर्स के लिए फॉर्म ज़्यादा आता है तो हम जो है अपने university का कराएंगे, क्यों हम cuet पे जाएं। cuet बेसिकली हो गया गवर्नमेंट करवा रही है, गवर्नमेंट ऑफ india करवा रही है, और बाकी इंडिविजुअल तो आप लोग करा ही सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो Arun Jaitley National Institute of Finance Management है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये भी एक इंस्टीट्यूट है। इसके अलावा असम university है। अब देखिए असम university के भी कई college होंगे जो असम स्टेट में आपको देखने को मिल जाएंगे। सेम इसी तरीके से बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर university और काफ़ी सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं। बी एच यू के भी काफ़ी college जितने भी होंगे उसके लिए एक university के चार college, पांच college जितने भी आज तक हो चुके हैं। और university तो आपको पता ही है, यूनिवर्सिटियों यूनिवर्सिटियों का तो आपको पता ही है कि भाई वो इतने सारे कोर्स करा रहे होते हैं जिसके मुताबिक उनका जो जो नंबर ऑफ college है वो हर साल बढ़ते ही रहते हैं, क्योंकि आपको पता है एक एक university काफ़ी college काफ़ी सारे कोर्स कराती है, एक एक university काफ़ी सारे कोर्स चला रही होती है। और इसी वजह से जो university होती हैं, ये जो india देश में आप देखोगे बी एच यू हो गई या कोई भी इनमें से university उठा लो आप, सेंट्रल university ऑफ आंध्र प्रदेश ले लो, ठीक है, या फिर आप लोग यहाँ पर हरियाणा की सेंट्रल university ले लो, तो इन university के काफ़ी सारे college चल रहे होते हैं स्टेट में। उसका नंबर फिक्स होता है, लेकिन वो धीरे धीरे बढ़ रहा है अब, क्योंकि लोगों को पता है कि यूनिवर्सिटीज़ में कितने लोग पढ़ने आएंगे, तो इस चक्कर में इन लोगों की यूनिवर्सिटीज़ बढ़ती जा रही है। अच्छी बात है, आपको शिक्षा मिल रही है और उनकी यूनिवर्सिटीज़ बढ़ रही हैं, तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो। मेनली मेरा काम यहाँ पर बताना यही है कि C U E T P G इस बार सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूट जो भी हैं इस बार जो टेकिंग पार्ट करेंगे वो ये सारे लोग हैं। देखिए इतनी सारी यूनि ये तो university की लिस्ट है दोस्तों। अभी आपने देखा है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट देख ली, थोड़ा स्टेट university को देखें, ये स्टेट university है और इसके आगे थोड़ा ये डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं और private university भी इसमें करवाती है। private university को पता है कि भाई हम अपना एंट्रेंस तो करा ही रहे हैं, लेकिन लोग तो C U E T P G की तरफ भाग रहे हैं, तो उन्होंने अपना इधर भी डाल दिया कि हमारे में भी फॉर्म भरो, हम C U E T P G से आपको ले लेंगे। तो इन्होंने इस तरीके से डाल दिया है सारी चीज़ें। तो इस तरीके से आप देख सकते हो private वालों की काफ़ी लंबी लिस्ट है भाई, ये पूरी private है, अदर यूनिवर्सिटीज़ और नहीं बची। तो इस तरीके से आप देखोगे इतनी सारी तो university है। अगर मैं इसका टोटल कॉम्बिनेशन निकालूँ, ये सारी यूनिवर्सिटीज़ का मैं एक अप्रोक्स आइडिया निकालूँ, तो लगभग ये सौ सौ से ज़्यादा university आराम से होंगी ये पूरी लिस्ट में। अब इसका मतलब यह है दोस्तों, ये सौ यूनिवर्सिटीज़ है, यानी अगर एक एक university के आप पर हेड, आप एक एक university पर अगर सौ college भी मानो, पर हेड मान लो, मतलब एक किसी के पास ज़्यादा college हो सकता है, किसी पे कम हो सकते हैं, तो आप एक एक university पर सौ college मान लो, ठीक है, सौ मान लो। अब मान को चलो सौ university सौ college के साथ है, यानी कि कितना हो जाता है ये ये आपका हो जाता है दस हज़ार के करीब college, यानी पूरे india देश में दस हज़ार के करीब college इसमें एडमिशन हो जाता है direct C U E T P G से, टेन थाउजेंड प्लस college. ये तो मैंने एक अप्रोक्स आइडिया दिया है। एक university के पास अगर सौ college भी है, किसी के पास ज़्यादा भी हो सकते हैं, जैसे I P U के पता है, I P U के नाइन्टी या हंड्रेड कॉलेजेस हैं पूरे दिल्ली में, और थोड़े एक आध पंजाब में भी होगा इस तरीके से। और इसी हिसाब से आप देखोगे दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के भी आप समझ सकते हो। ये सब इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों, आपको पता लगना चाहिए कि आपके चांसेस कितने बढ़ जाते हैं इस एग्जाम को देने के बाद एडमिशन लेने के, क्योंकि आप देखो एक एक यूनि इसमें टोटल हंड्रेड university भी हम माने और एक एक university के अगर हम सौ college भी मान लें, हंड्रेड अप्रॉक्स ले रहे हैं, किसी के ज़्यादा किसी के कम हो सकते हैं, तो हम एक एक university पे हंड्रेड college मान लेते हैं, ठीक है। तो सौ university पे सौ college अगर सौ इंटू सौ हो जाएगा तो कहीं ना कहीं वो आपका हो जाएगा दस हज़ार, करीबन टेन थाउजेंड से ज़्यादा कॉलेजेस पे इसमें डायरेक्ट एग्ज़ाम देकर लोग एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन अच्छा एग्ज़ाम निकालेंगे तो अच्छे college में पहुंच जाएंगे, मोस्टली सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में, नहीं तो स्टेट में जाएंगे, नहीं तो private में जाएंगे। private में तो मिल ही जाता है एडमिशन।
इस तरीके से एडमिशन हो जाता है। तो ये मैंने पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ आपको बता दी। कोर्सेज आपको देखना है कि कोर्स इस बार कौन कौन से हैं, तो आप देखिए मैचिंग कोर्स प्रोग्राम लिस्ट, तो आप यहाँ से क्या करोगे, परफॉर्म क्विक सर्च, आप यहाँ पे कोर्स का नाम देख सकते हो कि भाई कोर्स आपको इस बार ऑफर करा गया है नहीं करा गया है CUET में। जैसे आप लोग कोई कोर्स करना चाह रहे हो तो क्या वो वाला कोर्स इस बार कराया जा रहा है CUET PG से, तो वो आप यहाँ से देख सकते हो। एप्लीकेशन गाइड, तो ये तो ज़रूरी है नहीं क्योंकि फॉर्म क्लोज है, लेकिन ट्वेंटी फाइव वाले लोग यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इसलिए बता रहा था दोस्तों। अब मैं दिखाऊंगा आप लोगों को डायरेक्ट एग्जाम स्केड्यूल। इसको क्लिक करोगे एग्जाम स्केड्यूल आ जाएगा। देखिए आपको दिखा दूं, एनटीए के वेबसाइट में हम आ गए। देखिए एनटीए है, यही लोग आपका एग्जाम करा रहे होते हैं पूरे india देश में, सेंटर रख रख के। इनका नाम है एनटीए, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, मतलब पूरे india देश में ये लोग इस एग्ज़ाम को कराते हैं। उसके बाद ही लोगों को एडमिशन मिलता है अलग अलग university में, जैसी जैसी उनकी कट ऑफ आएगी। देखिए आप लोगों को दिखा दूँ, इनवाइट ऑनलाइन एप्लीकेशन, इस पर आपको टिक करना होगा। ये तो यू ये तो C U T U जी के लिए है। आप देखिए यूजीसी यूजी वालों के लिए भी, यानी कि जो बैचलर डिग्री करेंगे, जो ट्वेल्थ पास होंगे उनके लिए भी फॉर्म आ गए। बेसिकली आप लोग अगर मान के चलो अपना ट्वेल्थ कर रहे हो, अभी आपका एग्जाम ही चल रहा होगा, बोर्ड के एग्जाम चल रहे होंगे, तो आपका रिजल्ट आने में समय है। तो आप लोगों को पता है कि भाई रिजल्ट तो आया नहीं, हम फॉर्म कैसे भरते हैं। तो सिंपल सी बात है, ट्वेल्थ अपीयरिंग और ट्वेल्थ पास आउट वाले ही C U T P G में फॉर्म डालते हैं, ठीक है। हाँ, क्योंकि वही लोग बैचलर कर सकते हैं, मिनिमम इनका यही होता है। मैक्स टू मैक्स तो भाई कोई मास्टर करके भी जा सकता है बैचलर के लिए, लेकिन वो क्यों ही जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको इतना पता होना चाहिए कि ट्वेल्थ ट्वेल्थ अपीयर और ट्वेल्थ पास वाले लोग इसके अंदर जा सकते हैं। तो ये लोगों के लिए फॉर्म आ चुका है। आपके form C U T P G bachelor वालों के आगे, आपको पता है बैचलर वालों का फॉर्म लेट आता है, मास्टर वालों का पहले आ जाता है, ये चीज़ लोगों को पता होनी चाहिए। तो देखिए schedule of P G C U T P G वालों का जो है यहाँ पे एग्जाम का स्केड्यूल आ गया। हम यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करेंगे, यहाँ हम आ जाएंगे। देखिए ये छब्बीस तारीख लिखा है, यानी कि ये कल नोटिस बना दिया था और एनटीए ने इसको आज दे दिया है। आज क्या दिया है कि भाई एनटीए जो है इस बार जो है कंडक्ट करेगी आप लोगों का C U T P G twenty twenty four ग्यारह मार्च से अट्ठाईस मार्च। ये डेट पहले ही फाइनल था। कंप्यूटर पर एग्जाम होगा ये भी फाइनल था, पूरे india में होगा ये भी फाइनल था, india के बाहर चौबीस सिटी में होगा ये भी पहले से कंफर्म था, ठीक है। मतलब india के बाहर भी ऐसे चौबीस शहर होंगे चौबीस जहाँ पर इस एग्जाम को कराया जाएगा। National Testing Agency has been mandated by the, देखिए नेशनल एनटीए जो है ना वो उसको मैंडेट मिला हुआ है कि university ऑफ एजुकेशन और यूजीसी द्वारा कि वो कंडक्ट करा सकती है CUET एग्जाम को फॉर, मतलब india देश की जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के अंदर काफ़ी सारी मिनिस्ट्री होती है, ministry of education, ministry of finance, ministry of ministry of defence, और इस तरीके से india देश की गवर्नमेंट में काफ़ी सारे जो है मिनिस्ट्री हैं। उनमें से जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है, मतलब वो मिनिस्ट्री जो पूरा एजुकेशन संभालेगी पूरे india का, उसके अंदर आप लोग देखोगे तो एनटीए जो है, एनटीए को एनटीए यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एक ऐसी एजेंसी है जिसको कह दिया है मिनिस्ट्री, मतलब आपके जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है उन्होंने कह दिया कि भाई आपको पूरे देश में एग्ज़ाम कराने हैं, ठीक है।
किसके लिए? CUET के लिए, चाहे यूजी पीजी दोनों के लिए। बेसिकली यहाँ तो पीजी लिखा है, तो पीजी के आपको कराने हैं into post graduate programme. P G basically ये है दोस्तों, कैंडिडेट ने बैचलर पास कर लिया और मास्टर्स के लिए जा रहा है, ठीक है। वो किसी भी university में जा सकता है, सेंट्रल में जाए, स्टेट में जाए, अदर इंस्टीट्यूट में जाए, ऑटोनोमस में चला जाए, private में चला जाए, जितने भी लिस्टेड थे आप लोगों को अभी दिखाए उसी में, ठीक है। तो ये लोग पहले ही लिस्ट दे देते हैं। आप ये मत कहना कि भाई CUET से तो मैं किसी भी college में चला जाऊंगा पास करने के बाद एडमिशन लेने, भाई वो लिस्ट पहले ही निकाल देते हैं कि इसी में एडमिशन मिलेगा, इसके बाहर किसी में नहीं जा सकते, ठीक है। CUET देखिए इन्होंने कहा है ना सिंगल विंडो विंडो अपॉर्चुनिटी, मतलब कि आपको एक ही विंडो मिलता है CUET PG से, जिससे आप लोग एडमिशन ले सकते हो स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ में, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में, डीम्ड और private यूनिवर्सिटीज़ में, पूरे india में आप लोग इससे जा सकते हो। तो काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों लोगों के लिए। अब मैं आपको बता दूं, इस बार जो अफोरसेड एग्जाम इस बार जो होगा वो चौवालीस शिफ्ट में होगा। लोग नंबर बढ़ते ही जा रहे हैं CUET PG के, इस बार चौवालीस शिफ्ट में एग्जाम चलेगा। यानी CUET PG इस बार कितनी शिफ्ट में चलना है? ट्वेंटी फोर्टी फोर, चवालीस शिफ्ट। एक शिफ्ट अगर तीन तीन घंटे का भी पेपर हुआ, इस तरीके से चौवालीस शिफ्ट में इस एग्जाम को चलना है, पूरे india देश में चलना है। हर शिफ्ट will be her shift जो आपकी होगी will be for एक सौ पाँच मिनट की शिफ्ट चलेगी। हर शिफ्ट एक सौ पाँच मिनट की शिफ्ट के, ये कौन सा एग्जाम्पल हुआ, तो नब्बे मिनट आपकी हो जाती है, एक घंटा तीस मिनट, यानी एक घंटा जो है आप लोगों का पैंतालीस मिनट के लिए आपको शिफ्ट पूरी चलनी है। पंद्रह मिनट जो आप लोगों की होगी, कहीं ना कहीं रीडिंग टाइम हो सकता है या दूसरा टाइम हो सकता है। इसमें आप लोगों को जो समय मिला है वो मिला है आ, कितना मिला है, one zero five one zero five minute, यानी करीब करीब ये दो घंटे भी नहीं है, यानी एक घंटा पैंतालीस मिनट के करीब समय मिलेगा हर शिफ्ट में। अब C U E T P G exam जो है वो कंडक्ट होगा फॉर, देखिए कितने सब्जेक्ट में कंडक्ट होगा आपको बता दूं, कंडक्टेड फॉर एक सौ सत्तावन वन फिफ्टी सेवन जो है सब्जेक्ट्स में ये एग्जाम होना है। फॉर आपको दिखवा दूं कि four four lakh sixty two thousand five hundred eighty nine unique registered candidate है, they will be administrated इतने टेस्ट, वो लोग इतने टेस्ट देंगे। मतलब इन लोगों ने, ये वो लोग हैं जो कि यूनिक है, पहली बार पीजी CUET PG दे रहे हैं इतने लोग, यानी लाखों की संख्या में इस एग्जाम को दिया जाता है। Candidate were given an option for choosing a maximum for four test paper और सब्जेक्ट। चार टेस्ट पेपर एक कैंडिडेट ज़्यादा से ज़्यादा दे सकता है। अब ये लोगों का जानना जरूरी है नहीं क्योंकि फॉर्म पहले ही क्लोज हो गए, लेकिन आप अगर पच्चीस ईयर में जाते हो तो आप इस तरीके से जा सकते हो। सिटी इंटीमेशन स्लिप वो होती है कि भाई एग्जाम सेंटर किधर है कैंडिडेट का, उसके लिए उसको पहले शहर पता लग जाए कि किस शहर में उसका एग्जाम है, वो एग्जाम से सात दिन पहले पता लग जाता है, और एडमिट कार्ड एग्जाम से तीन दिन पहले आता है। जैसे मान के चलो अगर आपका एग्जाम बारह तारीख को होगा तो आपको नौ तारीख को जो है इसमें आप लोगों को मिल जाएगा एडमिट कार्ड, और नौ से भी तीन दिन पीछे आएंगे तो आपको कहीं ना कहीं छः तारीख को मिल जाएगा सिटी इंटीमेशन कि किस शहर में आपका सेंटर है, ठीक है। इस तरीके से होता है C U E T P G में। चीटिंग रोकने के लिए सिटी इंटीमेशन पहले और उसके बाद एडमिट कार्ड जैसी चीज़ें हैं। इतना तो आपको समझ जाना चाहिए। Candidate and concerned stakeholder are informed about the schedule of examination. अब मैं आपको बता दूं, इन्होंने एनेक्सर वन नाम से पॉइंट में पूरा स्केड्यूल रख दिया है कि किस दिन कौन सा exam C U E T P G इस बार लेगा, ठीक है। कोई क्वेरी रह जाए किसी की तो यहाँ पे इनका कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, उस पर आप कॉल कर सकते हो। तो यही सब था इस नोटिस में। आपको बता रहा हूँ मैं कि इस बार जो आप लोगों का C U E T P G होना है, ठीक है, वो लगभग चार से पाँच लाख के करीब यूनिक लोग हैं। ये यूनिक कैंडिडेट हैं, यूनिक रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स हैं ये लोग, मतलब पहली बार इन्होंने फॉर्म भरा है इसमें, ये वो लोग हैं। तो टोटल आप लोग देख सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस को किस शिफ्ट में, देखिए पूरे एक एक दिन में तीन तीन शिफ्ट लगाएंगे ये लोग। ग्यारह मार्च में आपको बता दूं, सुबह में नौ बजे से दस पैंतालीस तक, फिर बारह पैंतालीस से दो तीस तक, फिर चार तीस से लेके छः पंद्रह तक, तीन शिफ्टें लगेंगी। पहले दिन जो एग्ज़ाम हो रहा है वो होगा आप लोगों का शिक्षा आचार्य आचार्य एम एड वालों का, और पुरान पुरानेतिहास पुरानेति पुरानेतिहास ये एक सब्जेक्ट है, और संवेदा, और इसके अलावा शुक शुक्ला शुक्ला यजुर यजुर्वेदा ये बी एच यू में है। इन्होंने साफ लिखा है ये बी एच यू वालों का कोर्स है। अब देखिए इसके अलावा हिस्ट्री ऑफ आर्ट है, उसके अलावा म्यूज़िक है, कर्नाटक, अब देखिए कर्नाटक और कार्टनिक कर्टैनिक, इसके अलावा आप लोगों का अरेबिक, मणिपुरी और नेपाली, और ये सब का एग्ज़ाम पहले ही दिन पहले ही शिफ्ट में हो जाएगा। फिर दूसरी शिफ्ट आप देख लो, तीसरी देख लो, इस तरीके से आपका ये सारा एग्ज़ाम चलेंगे। मेनली आपको बताता हूँ मैं इसमें मेन मेन एग्ज़ाम, जैसे बीएड वालों का, बीएड वाला एग्ज़ाम मेन है जो कि पंद्रह तारीख को होगा, इसमें फॉर्म लोग ज़्यादा डालते हैं। सेम इसी तरीके से आप देखोगे अप्लाइड जियोग्राफी वालों का, उसमें फॉर्म लोग ज़्यादा डालते हैं। तो एम एड वालों का, simple M Ed M L M Ed जो लोग जनरल एम एड कर रहे होते हैं उनका जो है सत्रह मार्च को होगा, पहले ही शिफ्ट में हो जाएगा इनका एग्ज़ाम। थोड़ा आगे बढ़ेंगे भाई इसी के अंदर बीएड मैथमेटिक्स वालों का जो है सत्ताईस मार्च को है, तीसरे शिफ्ट में होगा इनका। सभी लोगों ने देख लिया, यही था आप लोगों का एग्जाम स्केड्यूल भाई, ये सभी इनका एग्जाम इस तरीके से हो जाएगा। तो आपका ग्यारह मार्च से एग्जाम चलेगा और अट्ठाईस मार्च को ख़त्म हो जाएगा, यानी करीब करीब आपका जो है अट्ठारह दिन एग्जाम चलेगा। चौवालीस शिफ्ट लगा देंगे वो, एक एक दिन में तीन तीन शिफ्टें लगा रहे हैं। तो इस तरीके से इस एग्ज़ाम को कराया जाएगा। पूरे india देश में सेंटर होंगे इसके, बड़े बड़े शहरों में होंगे, इसके अलावा दूसरे कंट्री में भी इसके सेंटर हो सकते हैं। तो इस तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट होगा इस बार का ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का। आप लोगों को सारी जानकारी समझ आ गई हो तो आगे पहुँचाना लोगों तक। आपके साथ C U E T P G exam schedule यहाँ डिस्कस हो गया है, ठीक है।
चलिए भाई, ये एडमिशन है, एडमिशन के लिए एग्ज़ाम है दोस्तों, ये कोई recruitment नहीं होता है, एडमिशन होता है। इससे इसको देने के बाद लोग एडमिशन लेते हैं, college में मास्टर्स करते हैं, उसके बाद लोग पीएचडी की तरफ बढ़ रहे होते हैं या फिर लोग गेट की तरफ बढ़ते हैं और इन सब चीज़ों की तरफ बढ़ते हैं। उम्मीद है सबको सारी जानकारी समझ आई होगी। कोई डाउट आपका रह जाए फिर वही कहूँगा, आप लोग बता सकते हैं। इस जानकारी को पूरे विश्व में, पूरे world में पहुँचाना, खासकर india के लोगों तक ज़रूर पहुँचाना। मैं आपसे मिलूँगा जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।